जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो सभी लोग आ जाइएगा, वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आपके लिए क्लास लाई जाती है तो रोज आपके लिए इसी तरह से जुड़े रहना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर आपके लिए यहाँ पर करवाए जाते हैं। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, एक सौ इकसठवां क्वेश्चन है कि खुल गए छंद के बंध, ये किसकी पंक्ति मानी जाती है? महत्वपूर्ण पंक्ति यहाँ पर दी गई है, किनकी पंक्ति मानी जाती है ये आपको चयन करना है सभी के लिए। पंत, निराला, रामचंद्र शुक्ल, भगवती चरण वर्मा, ये चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं। एक सौ इकसठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, बताइएगा क्या होगा सही आंसर। खुल गए छंद के बंद के रचनाकार कौन मानी जाते हैं? तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है ये पंक्ति पंत की मानी जाती है। पंत आपका सही आंसर होगा सुमित्रा नंदन पंत। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। छायावाद विलायती अभिव्यंजना का विलायती संस्करण है, ये किसकी परिभाषा है बताइए। क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ में आपको चयन करना है, नंद दुलारे वाजपेयी, रामचंद्र शुक्ल, रामविलास शर्मा या मुकुटधर पांडे। बताइएगा किनकी ये पंक्ति मानी जाती है। छायावाद विलायती अभिव्यंजनावाद का विलायती संस्करण है, ये किसकी परिभाषा मानी जाती है? तो एक सौ बासठ में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी वाला जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। उर्वशी चंपू काव्य के रचनाकार कौन माने जाते हैं? उर्वशी, दिनकर की रचना, प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, निराला, बताइएगा। उर्वशी जो है दो लोगों ने रचना लिखी, लेकिन यहाँ पर आपसे चंपू काव्य पूछा है, तो चंपू काव्य <coughs> किन की रचना मानी जाती है यहाँ पर आपसे पूछा है। राहुल जी, निशा जी, सोहानी जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सोनिका जी। उर्वशी जो है प्रसाद की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का सही आंसर होगा। जयशंकर प्रसाद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। रूप तरंग किसकी कृति मानी जाती है? एक सौ चौसठ में आप सभी लोग चयन कीजिएगा। रूप तरंग बताना है रामविलास शर्मा, श्याम सुंदर दास, रामचंद्र शुक्ल या फिर पंत जी की पंक्ति मानी जाती है। रूप तरंग आपके लिए बताना है दीपक जी, क्या होगा सही आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है एक सौ चौसठ और एक सौ चौसठ में आप सभी का सही आंसर क्या होगा चयन करना है सभी के लिए। राखी जी बिल्कुल सही आंसर आ रहा है, रूप तरंग रचना मानी जाती है रामविलास शर्मा की। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा रामविलास शर्मा, जिन्होंने भी चयन किया है।
उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है, ये कथन किसका है? एक सौ पैंसठ में आपको चयन करना है। मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है, ये कथन माना जाता है शुक्ल जी का, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा, प्रसाद। क्या होगा सही आंसर? पैंसठवा क्वेश्चन है। सभी लोग एक बार शेयर कर दें वीडियो को और लाइक भी कर लेंगे सभी लोग एक सौ पैंसठ में, और सभी लोग जुड़ जाइएगा। ये कथन माना जाता है हजारी प्रसाद द्विवेदी का, मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है, ये वाला विकल्प आपका यहाँ पर बी वाला विकल्प जो है सही आंसर होगा। कामायनी को मानवता का रसात्मक महाकाव्य की संज्ञा किसने दी है? एक सौ छियासठ में बताने आचार्य शुक्ल ने, डॉक्टर नगेंद्र ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने, महादेवी वर्मा ने। बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, कामायनी को मानवता का रसात्मक महाकाव्य की संज्ञा किसने दी है? एक सौ छियासठ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर कमला जी एक सही आंसर होगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है। यहाँ पर एक सौ छियासठ में चयन करना है, छियासठ का सही आंसर बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, कामायनी को मानवता का रसात्मक महाकाव्य की संज्ञा किसने दी है? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या है सही आंसर? विकल्प नंबर एक सही आंसर है, यानी कि रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया है, छायावाद का पतन किसकी रचना मानी जाती है? एक सौ सड़सठ में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? एक सौ सड़सठ में आपको सभी को चयन करना है, क्या है सही आंसर? चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और सड़सठ में आप सभी का सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर आपका दो सही आंसर है, देवराज दिनेश आपका सही आंसर है, देवराज आपका सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। सीकर किसकी कृति है? सीकर आप सभी लोग बताइएगा क्या होगा सही आंसर। और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, ये चयन करना है सभी के लिए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और बिल्कुल सही। यहाँ पर अड़सठ में आप सभी का सही आंसर है तीन, यानी कि महादेवी वर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर सुधार लीजिएगा, कामायनी को रसात्मक महाकाव्य जो है नंद दुलारे वाजपेयी होगा सही आंसर। विकल्प नंबर सी आप सभी का यहाँ पर यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है, नंद दुलारे वाजपेयी, बिल्कुल सुधार लीजिएगा इसको। तीन आपका सही आंसर है। और सीकर जो है महादेवी वर्मा की रचना मानी जाती है। वन मिलन काव्य रचना की रचयिता कौन मानी जाती है? वन मिलन मोहनलाल महतो वियोगी है, आरसी प्रसाद सिंह है, उदय शंकर भट्ट हैं या प्रसाद हैं। एक सौ उनहत्तर में आपको चयन करना है वन मिलन किन की रचना मानी जाती है? तो एक सौ उनहत्तर में आप सभी का क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा सभी लोग। और तनु जी, एम एस वर्मा जी, आप सभी का सही आंसर आ रहा है। वन मिलन रचना मानी जाती है किनकी? विकल्प नंबर आपका चार सही आंसर है, प्रसाद यहाँ पर सही आंसर होगा। प्रसाद जिन्होंने भी डी वाला विकल्प चयन किया है उनका सही आंसर होगा। निराला की तुलसीदास कृति की विधा क्या है? किस विधा की रचना मानी जाती है? नाटक है, उपन्यास है, खंडकाव्य है, महाकाव्य है, किस विधा की रचना मानी जाती है? सभी लोग चयन करेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तुलसीदास कृति की विधा पूछा है। तुलसीदास अगर पूछा जाता किन की रचना है? निराला की रचना है। और किस विधा की रचना है? तो सत्तर में आपका सही आंसर होगा, ये खंड काव्य माना जाता है। खंड काव्य विधा की रचना है। तीन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है यहाँ पर? एक सौ इकहत्तरवा क्वेश्चन है, प्रिय प्रवास किस तरह का काव्य है? प्रिय प्रवास बताना है, सभी लोग चयन कीजिएगा। राजीव जी, मुकनत जी, ये राम काव्य है, कृष्ण काव्य है, निर्गुण भक्ति काव्य है, सूफी काव्य है। तो एक सौ इकहत्तर में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि जो प्रिय प्रवास है ये माना जाता है, क्या माना जाता है बताइए सभी लोग। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और सभी लोग बता रहे हैं कि ये माना जाता है। एक सौ इकहत्तर में बी यानी कि कृष्ण काव्य आपका सही आंसर होगा। कृष्ण काव्य आपका यहाँ पर विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। हुक्के का धुआं किसकी कविता मानी जाती है? एक सौ बहत्तर में आपको चयन करना है। सुमित्रा नंदन पंत, दिनकर प्रसाद या फिर निराला, ये किन की कविता मानी जाती है? बहत्तरवा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। बहत्तर में आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? हुक्के का धुआं किसकी कविता मानी जाती है? दीपमाला जी, श्वेता जी, तो बहत्तर में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर यहाँ पर ये होगा सही आंसर। सुमित्रा नंदन पंत की रचना मानी जाती है, सुमित्रा नंदन पंत होगा सही आंसर विकल्प नंबर आपका एक होगा सही आंसर। हुक्के का धुआं किसकी कविता है? तो आप सभी का विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पंत को छायावाद का जनक माना है, किन्होंने माना है, ये आपके लिए चयन करना है। सभी लोग चयन चयन कीजिएगा, सभी लोग बताएंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 173, पंत को छायावाद का जनक माना है लीलाचंद जोशी ने, नगेंद्र ने, रामकुमार वर्मा ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने। तो 173 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि वह माना है कि उन्होंने विकल्प नंबर आप सभी लोग डी बता रहे हैं, नंद दुलारे वाजपेयी जो हैं इन्होंने पंत जी को छायावाद का जनक माना है। विकल्प नंबर चार आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्रसाद को छायावाद का जनक किसने माना है? प्रसाद जी को इलाचंद जोशी ने, रामचंद्र शुक्ल ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। एक सौ चौहत्तरवा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और मुस्कान जी, रुचि जी, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा, यानी कि इलाचंद जोशी जो है, जोशी जी, इन्होंने प्रसाद जी को छायावाद का जनक माना है। विकल्प नंबर क्या है सही आंसर? एक होगा सही आंसर। बहुत बढ़िया, जिन्होंने ए चयन किया है सही आंसर है। छायावाद में कायिक भावनाओं का पिष्ट पेषण होने की बात किसने कही है? किसने कही है? रामविलास शर्मा ने, रामचंद्र शुक्ल ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने, नगेंद्र ने। एक सौ पचहत्तर में आप सभी के लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? छायावाद में कायिक भावनाओं का पिष्ट पेषण होने की बात किसने कही है? तो 175 का सही आंसर होगा विकल्प नंबर दो, यानी कि रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल जिन्होंने भी चयन किया है विकल्प नंबर बी, उनका यहाँ पर <coughs> सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, इन पंक्तियों के रचनाकार आपके लिए बताना है, यहाँ पर पंक्तियां दी गई हैं, बताइएगा। तुलसी भी करते कैसे मानसनाद, महावीर का यदि उन्हें मिलता नहीं प्रसाद। एक सौ छिहत्तर में ये पंक्ति पूछी जाती है, बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति दी गई है। ये मानी जाती है मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद, तुलसी या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी। एक सौ छिहत्तर में आपको चयन करना है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। निम्नलिखित पंक्तियों के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो विकल्प नंबर एक सभी लोग बता रहे हैं कि मैथिली शरण गुप्त की ये पंक्तियां मानी जाती हैं। तुलसी भी करते कैसे मानसनाद, महावीर का यदि उन्हें मिलता नहीं प्रसाद। तो विकल्प नंबर ए वाला आपका सही आंसर होगा। अरुण अहमदमय देश हमारा। एक सौ सतहत्तर में आपको चयन करना है, प्रसाद, पंत, महादेव वर्मा या फिर मैथिली शरण गुप्त।
एक सौ सतहत्तर का सही आंसर चयन कीजिएगा। अरुण अहमदमय देश हमारा जगन जी, ये पंक्ति कई बार अपन ने पढ़ चुके हैं और यहाँ पर भी आपका प्रसाद सही आंसर विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। अरुण अहमदमय देश हमारा प्रसाद जी की पंक्ति मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, एक सौ अठहत्तरवा क्वेश्चन है, वियोगी होगा पहला कभी आह से उपजा होगा गान, ये पंक्ति किनकी मानी जाती है? एक सौ अठहत्तर में बताइएगा। वियोगी होगा पहला कभी आह से उपजा होगा गान, आरसी प्रसाद से, पंत रामचंद्र शुक्ल, महादेव वर्मा। एक सौ अठहत्तर में आपको चयन करना है। तो बिल्कुल सही, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। एक सौ अठहत्तर में विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है। ये पंत की पंक्तियां मानी जाती हैं कि वियोगी होगा पहला कभी आह से उपजा होगा गान, तो विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, छायावाद युग की किस विधा के आधार पर प्रसाद युग का नामकरण हुआ है? वह आपको बताना है, नाटक है, कहानी है, उपन्यास है, एकांकी है। एक सौ उन्यासी में आपको चयन करना है। क्या होगा सही आंसर? छायावाद युग की किस विधा के आधार पर प्रसाद युग का नामकरण हुआ है? तो आपका एक सौ उन्यासी में सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका एक होगा सही आंसर, यानी कि नाटक। नाटक आपका यहाँ पर सही आंसर है। नाटक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर ये वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, प्रसाद के पूर्ववर्ती नाटककार आपको एक सौ अस्सी में बताना हरिकृष्ण प्रेमी है या प्रताप नारायण मिश्र हैं, मोहन राकेश हैं या जगदीश माथुर हैं। प्रसाद के पूर्ववर्ती नाटककार कौन माने जाते हैं? एक सौ अस्सी का सही आंसर चयन कीजिएगा। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है। विकल्प नंबर यहाँ पर बी होगा सही आंसर। प्रताप नारायण मिश्र जो है प्रसाद के पूर्ववर्ती नाटककार माने जाते हैं। विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर है यहाँ पर, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यासी आपसे पूछा गया है, होगा फिर से दुर्धर्ष समर जड़ से चेतन का निशिवासर, किस काव्य रचना की पंक्तियां मानी जाती है? अब आपसे क्या पूछा है, काव्य रचना पूछा गया है। वह रचना बताने तुलसीदास है, राम की शक्ति पूजा, पंचवटी प्रसंग या सरोज स्मृति। एक सौ इक्यासी में आपको चयन करना है। एक सौ इक्यासी में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो एक सौ इक्यासी में एक है वह सही आंसर होगा। तुलसीदास आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा।
तुलसीदास आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर क्या पूछा गया है कि समरस्त जड़ या चेतन सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती आनंद अखंड घना था। ये आपसे पूछा गया ये किसकी पंक्तियां मानी जाती हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयासी में आपको बताना है, बताइएगा पंत, महादेव वर्मा, जयशंकर प्रसाद, निराला। तो ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। समरस्त जड़ या चेतन सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती आनंद अखंड घना था, ये पंक्तियां मानी जाती हैं किनकी। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर दिया गया है बयासी में सी। क्या दिया गया है बयासी में आपका विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर होगा, यानी कि जयशंकर प्रसाद जी जो हैं, जयशंकर प्रसाद, उन्हीं की ये पंक्तियां मानी जाती हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियां दी गई हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा कन्हैया लाल जी, किंतु जीवन कितना निरुपाय लिया है देख नहीं संदेह, निराशा है जिसका परिणाम सफलता का वह कल्पित गेह। ये किस काव्य रचना की पंक्तियां मानी जाती हैं? एक सौ तिरासी में आपको चयन करना है। भारत भारती की, कामायनी, राम की शक्ति पूजा या फिर तुलसीदास। बताइए एक सौ तिरासी में आपके लिए चयन करना है सभी के लिए। सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं और एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लेंगे, लाइक और शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस क्लास से जुड़ जाएं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर है, तिरासीवा क्वेश्चन दिया गया है और विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है कामायनी। कामायनी आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी आप सभी का सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। कामायनी आपका सही आंसर है। काव्य में रहस्य और बात है ना ऐसा जिसे लेकर निराला जी कोई पंथ ही खड़ा करें, ये किसकी काव्य पंक्तियां मानी जाती हैं? क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरासी आपसे पूछा गया है। निराला की पंक्तियां हैं, आचार्य शुक्ल की पंक्तियां, रामकुमार वर्मा की पंक्तियां हैं, पंत की पंक्तियां हैं। एक सौ चौरासी में आप सभी लोगों के लिए चयन करना है। आनंद जी, कल्पना जी, राजीव जी, तो एक सौ चौरासी में आपका विकल्प नंबर दो सही आंसर है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की ये पंक्तियां मानी जाती हैं। विकल्प नंबर बी आप सभी का सही आंसर होगा, जो कि सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक सौ पचासीवा क्वेश्चन है। अपने ही सुख दुख के रंगों में रंग कर प्रकृति को देखा तो क्या देखा, मनुष्य ही सब कुछ नहीं है, प्रकृति का अपना रूप भी है। ये किसकी पंक्तियां मानी जाती हैं? पचासीवा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी, नगेंद्र, रामकुमार वर्मा, रामचंद्र शुक्ल।
तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? ये पंक्तियां मानी जाती हैं एक सौ पचासी में चार सही आंसर है। रामचंद्र शुक्ल जी की ये पंक्तियां मानी जाती हैं। अपने ही सुख दुख के रंग में रंग कर प्रकृति को देखा तो क्या देखा, मनुष्य ही सब कुछ नहीं है, प्रकृति का अपना भी रूप है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, यहाँ पर देखिएगा नवास छियासीवा क्वेश्चन दिया गया है। कविता का रविंद्र कविता कानन किस विधा की रचना मानी जाती है? क्या पूछा है आपसे? विधा पूछा है यहाँ पर। समीक्षा है, कविता है, नाटक है, एकांकी है, चार विकल्प आपके दिए गए हैं, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन <coughs> यहाँ पर दिया गया है और एक सौ छियासी में आप सभी का रविंद्र कविता कानन विधा पूछा और वैसे किन की रचना मानी जाती है, तो आप कमेंट में जरूर बताएंगे। सभी लोग एक सौ छियासी में चयन करना है। ये समीक्षा मानी जाती, समीक्षा आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। समीक्षा विधा की रचना है रविंद्र कविता कानन। पल्लव और पंत, पंत और पल्लव किसकी कृति मानी जाती है? एक सौ सतासी में आपको चयन करना है, बताइएगा सभी लोग यहाँ पर बताना किसकी कृति है, नंद दुलारे वाजपेयी, भगवती चरण वर्मा या फिर निराला या फिर पंत। एक सौ सतासी में आपके लिए चयन करना है। सतासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। पंत और पल्लव रचना किनकी मानी जाती है? पंत और पल्लव निराले हैं, पंत और पल्लव निराले हैं, निराला आपका सही आंसर होगा। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की बहुत ही प्रसिद्ध महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। अमंगल के स्थान में मंगल शब्द किसकी निबंध कृति है? अमंगल के स्थान में मंगल शब्द। एक सौ अठासी में चयन करना है। रामचंद्र शुक्ल हैं, चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हैं या नगेंद्र हैं। अठासी में आपके लिए चयन करना है। अमंगल के स्थान पर मंगल शब्द किसकी कृति मानी जाती है? एक सौ अठासी में आप सभी का सही आंसर है गुलेरी जी जो हैं, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, उन्हीं की ये कृति मानी जाती है। तनु जी, रोहिणी जी, विकल्प नंबर बी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर है। निम्न में से हिंदी शब्द सागर के संपादक थे, हिंदी शब्द सागर के संपादक कौन थे? एक सौ नवासी में आपके लिए चयन करना है। रामचंद्र शुक्ल थे, रामकुमार वर्मा थे, नगेंद्र थे, अज्ञेय थे। तो आप सभी का यहाँ पर एक सौ नवासी में सही आंसर क्या होगा? एक सौ नवासी का सही आंसर चयन करना है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो एक है वह आप सभी का सही आंसर होगा, यानी कि रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर होगा। हिंदी शब्द सागर के संपादक पूछा गया है, रामचंद्र शुक्ल सभी लोगों ने बताया है। शशांक अनुदित उपन्यास के रचयिता कौन है? ये अनुदित उपन्यास शशांक अनुदित उपन्यास के रचयिता बताना है। भगवती चरण वर्मा है, रामचंद्र शुक्ल है, रामकुमार वर्मा है, प्रेमचंद जी हैं। 190 में आपको चयन करना है। सभी लोग बताइएगा, सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, शशांक ये अनुदित उपन्यास माना जाता है और इसके रचयिता माने जाते हैं कौन? विकल्प नंबर दो रामचंद्र शुक्ल माने जाते हैं। बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। शशांक अनुदित उपन्यास के रचयिता कौन है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, जो ये उपन्यास है ये माना जाता है किनका? शशांक रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है? उमर खय्याम की रुबाइयां के रचयिता कौन माने जाते हैं, बताइए। चयन करना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, सभी लोग चयन करिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया है और आप सभी का यहाँ पर एक सौ इक्यानवे में सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? मैथिली शरण गुप्त, बच्चन, निराला, रामचंद्र शुक्ल। तो एक सौ इक्यानवे में विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक होगा सही आंसर। उमर खय्याम की रुबाइयों के जो रचयिता माने जाते हैं वह मैथिली शरण गुप्त माने जाते हैं। गोविंद जी कौन माने जाते हैं? मैथिली शरण गुप्त होगा यहाँ पर सही आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, पीयूष जी क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर बानवे पूछा है, रविंद्र कविता कानन के रचयिता पूछ लिया गया है, बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। रविंद्र कविता कानन अभी पूछा था किस विधा की रचना है, समीक्षा मानी जाती है और इसके रचयिता है रविन्द्रनाथ टैगोर, पंत निराला, शरत चंद्र चटर्जी। तो बानबे में आपका सही आंसर आ रहा है, ये निराला जी की रचना मानी जाती है रविंद्र कविता कानन। किनकी रचना है? निराला जी की रचना मानी जाती है। बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने बताया है। आपको बताना है कि निराला जी की व्यंग्य प्रधान कविता कौन सी है, व्यंग्य प्रधान पूछा गया है। एक सौ तिरानवे क्वेश्चन आपसे पूछा है, कौन सी मानी जाती है? सरोज स्मृति है, तुलसीदास है, राम की शक्ति पूजा, कुकुरमुत्ता। ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निराला जी की व्यंग्य प्रधान कविता कौन सी मानी जाती है? तिरानवे में आपका कुकुरमुत्ता जो डी वाला विकल्प है भाई आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आप सभी का सही आंसर है, बिल्कुल सही अर्चना जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध के रचयिता सॉरी संपादक कौन है? संपादक पूछा गया, महादेव वर्मा है, गंगा प्रसाद पांडे है, प्रसाद है, नगेंद्र है, कौन माने जाते हैं? एक सौ चौरानवे क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध के संपादक पूछा गया है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी होगा सही आंसर। बहुत बढ़िया, बी वाला विकल्प यानी कि गंगा प्रसाद पांडे आप सभी का सही आंसर होगा। गंगा प्रसाद पांडे विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पंत जी की कृति मानी जाती है ज्योत्सना, इसकी विधा पूछा गया है, किस विधा की रचना है? ज्योत्सना रचना कई बार अपन ने पढ़ी है, पंत जी की रचना है, काव्य है, काव्य नाटक है, नाटक है या फिर उपन्यास है। तो आप सभी का सही आंसर होगा पंचानबे में विकल्प नंबर बी वाला विकल्प। बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि ये काव्य नाटक माना जाता है। ज्योत्सना किस विधा की रचना मानी जाती है? काव्य नाटक विधा की रचना मानी जाती है। किन की रचना है? पंत जी की रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा है प्रथम आयाम, प्रथम आयाम किसकी आरंभिक रचना मानी जाती है? एक सौ छियानबे में बताइए, जयशंकर प्रसाद, पंत, महादेव वर्मा या फिर निराला। एक सौ छियानबे में आप सभी लोग चयन कीजिएगा और एक बार शेयर कर दें, बहुत बहुत सारे लोग नहीं जुड़े हैं, बहुत कम लोग आए हैं आज, तो जल्दी से एक बार शेयर कर दें। छियानबेवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का सही आंसर होगा छियानबे में। प्रथम आयाम जो रचना मानी जाती है वह किनकी मानी जाती है? छियानबे में चयन करना है तो आप सभी का विकल्प नंबर सी होगा सही आंसर, महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा आपका विकल्प नंबर तीन जो है वह आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया संतानवेवा क्वेश्चन है, बुद्ध चरित्र किसकी रचना मानी जाती है? संतानबे में चयन करना है, रामकुमार वर्मा, रामचंद्र शुक्ल, बच्चन, महादेव वर्मा, ये चार विकल्प आपके दिए गए हैं। बुद्ध चरित्र के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो एक सौ संतानबे में आप सभी का सही आंसर आ रहा है, बुद्ध चरित्र रचना मानी जाती है रामचंद्र शुक्ल जी की। किनकी? रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? निबंध संग्रह है। इतना सरल क्वेश्चन पूछा गया। चिंतामणि आपने कई बार पढ़ा होगा, रामचंद्र शुक्ल या फिर चिंतामणि या डॉक्टर नगेंद्र या फिर गुलेरी जी, किनका माना जाता है? अंठानबेवा क्वेश्चन है और अंठानबे में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। चिंतामणि निबंध संग्रह जो है शुक्ल जी का माना जाता है। किनका? आचार्य रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर ए वाला जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर होगा। काव्य कला तथा अन्य निबंध एक इसका निबंध संग्रह है। एक सौ निन्यानबे में चयन कीजिएगा। एक सौ निन्यानबे का क्या होगा सही आंसर? काव्य कला तथा अन्य निबंध एक इसका निबंध संग्रह माना जाता है। और बहुत बढ़िया, निन्यानबे में सभी का सही आंसर यहाँ पर आ रहा है। काव्य कला तथा अन्य निबंध के रचनाकार जो हैं जयशंकर प्रसाद जी माने जाते हैं। कौन माने जाते हैं? जयशंकर प्रसाद। विकल्प नंबर बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। जयशंकर प्रसाद जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। हाँ बिल्कुल, रसज्ञ रंजन ये बताना है तनु जी, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 200 में चयन कीजिएगा। रसज्ञ रंजन एक इनका निबंध संग्रह माना जाता है। 200 का सही आंसर चयन करना है। महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, हरिऔध हैं या फिर रामनरेश त्रिपाठी हैं, श्रीधर पाठक हैं, कौन माने जाते हैं? कई बार अपन ने रचना पढ़ी है रसज्ञ रंजन और ये रचना मानी जाती है किनकी? महावीर प्रसाद द्विवेदी की। महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर ये वाला जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, किस कवि को हिंदी का बायरन का माना जाता है? वह कवि आपको बताना है। रामेश्वर शुक्ल अंचल है, बच्चन है, नरेंद्र शर्मा है, भगवती चरण वर्मा है। तो 201 में आपका क्या होगा सही आंसर? किस कवि को हिंदी का बायरन माना जाता है? वह कवि आप बता दीजिएगा कौन से वह कवि हैं। और आप सभी का सही आंसर है 201 में विकल्प नंबर बी वाला विकल्प जो है वह आपका सही आंसर होगा बच्चन। बच्चन जी जो है इनको हिंदी का बायरन माना जाता है। तो विकल्प नंबर दो आप सभी लोगों ने बी बताया है, बहुत सारे लोगों ने, जिनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बच्चन आपका सही आंसर है। दिनकर कृत उर्वशी की विधा क्या है? दिनकर जी की उर्वशी है, चंपू काव्य है, मुक्तक काव्य है, खंड काव्य है, महाकाव्य है, ये चार विकल्प हैं। उर्वशी नाम से दो लोगों ने रचनाएं लिखी हैं और यहाँ पर दिनकर की उर्वशी पूछा है तो दिनकर की उर्वशी मानी जाती, क्या मानी जाती है बताइए।
दो सौ एक, दो सौ दो में बताना है, तो 202 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? खंड काव्य आपका सही आंसर है, बहुत बढ़िया। खंड काव्य जिन्होंने भी चयन किया है बी वाला, सी वाला विकल्प है, उनका यहाँ पर सही आंसर है। सी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। एक खंड काव्य माना जाता है, एक उर्वशी जो है खंड काव्य है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है तीन यहाँ पर दिया गया है, hindi sahitya के अंतर्गत सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला? hindi sahitya के अंतर्गत महादेव वर्मा को, पंत को, दिनकर को, अज्ञेय जी को, ये चार विकल्प हैं, बताइएगा सभी लोग क्या होगा सही आंसर। hindi sahitya के अंतर्गत बताना है सर्वप्रथम जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है वह किसके लिए मिला है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है तीन में विकल्प नंबर बी होगा सही आंसर, सुमित्रा नंदन पंत को। किनके लिए? सुमित्रा नंदन पंत जी के लिए सर्वप्रथम hindi sahitya के अंतर्गत जो सर्वप्रथम ज्ञानपीठ मिला है वह पंत जी को मिला है। सुमित्रा नंदन पंत इनका पूरा नाम है। आगे बढ़ते हैं, साकेत को जीवनवादी काव्य किस आलोचक ने माना है? 204 में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? साकेत जो कि मैथिली शरण गुप्त जी की रचना मानी जाती है, इसको जीवनवादी काव्य माना है नगेंद्र ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, या फिर या फिर नंद दुलारे वाजपेयी ने, या रामकुमार वर्मा ने। तो चार में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। डॉक्टर नगेंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, नगेंद्र होगा सही आंसर। जिन्होंने विकल्प नंबर ये चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा, डॉक्टर नगेंद्र आपका सही आंसर है। प्रयोगवाद को बैठे ठाले का धंधा किसने कहा है? 205 में आपके लिए चयन करना है। 205 में आपका क्या होगा सही आंसर? प्रयोगवाद को बैठे ठाले का धंधा किसने कहा है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर पांच में विकल्प नंबर नगेंद्र ने, नंद दुलारे वाजपेयी ने, रामचंद्र शुक्ल ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो पांच में आप सभी का सही आंसर है जो नंद दुलारे वाजपेयी जी हैं, नंद दुलारे वाजपेयी, इन्होंने जो है प्रयोगवाद है इसको बैठे ठाले का धंधा कहा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, भक्ति को स्वतंत्र प्रधान रस किसने माना है? शबनम जी, बिंदु जी, अंतोष कुमार जी, क्या होगा सही आंसर बताइए। भक्ति को स्वतंत्र प्रधान रस किसने माना है? तो आप सभी का यहाँ पर छह में सही आंसर है विकल्प नंबर क्या है सही आंसर? छह में विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर, रूप गोस्वामी ने। रूप गोस्वामी जो है इन्होंने भक्ति को स्वतंत्र प्रधान रस माना है। रूप गोस्वामी ने विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, सातवां क्वेश्चन दिया गया है, आचार्य शुक्ल कृत हिंदी शब्द hindi sahitya ka itihas में कुल कितने कवियों का परिचय दिया गया है? बताइएगा, कवि आपके लिए बताना है कितने कवि हैं। 700 कवि है, 300 कवि हैं, 980 कवि हैं, 1000 कवि हैं। 207 में आपको चयन करना है। सभी लोग चयन करेंगे। मुकनत जी, कंचन जी, क्या होगा सही आंसर बताइए। आचार्य शुक्ल कृत hindi sahitya ka itihas में कुल कितने कवियों का परिचय दिया गया है? तो सात सौ, दो सौ सात में आप सभी का सही आंसर है कि इसमें 1000 कवियों का परिचय दिया गया है। विकल्प नंबर एक नहीं, डी वाला विकल्प होगा सही आंसर। डी वाला विकल्प जिन्होंने चयन किया है उनका सही आंसर है। किस आलोचक का संबंध शांति निकेतन से है? ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। शांति निकेतन से आचार्य रामचंद्र शुक्ल या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामविलास शर्मा या फिर डॉक्टर नगेंद्र, किनका संबंध माना जाता है शांति निकेतन से? आठ में आपके लिए चयन करना है और आठ में आप सभी का विकल्प नंबर बी वाला जो है वह सही आंसर होगा, यानी कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जो है, हजारी प्रसाद द्विवेदी बी वाला विकल्प आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, प्रकृति रस कल्पना किसने की? प्रकृति रस की कल्पना, प्रकृति रस की कल्पना किसने की है, ये आपको बताना है 209 में। लाइक अवश्य करते जाइएगा, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक अवश्य कर लेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का सही आंसर है आचार्य शुक्ल, नंद दुलारी वाजपेयी, धीरेन्द्र वर्मा, राहुल सांकृत्यायन। तो 209 में आप सभी का सही आंसर आ रहा है 209 में विकल्प नंबर एक यानी कि आचार्य शुक्ल, आचार्य शुक्ल होगा सही आंसर। रामचंद्र शुक्ल आप सभी का सही आंसर है। दिनेश जी, प्रिंसी सोनी जी। अगला क्वेश्चन देखिए, गार्सा द तासी कृत hindi sahitya के इतिहास का अनुवाद किसने किया है? hindi sahitya ka itihas जो लिखा है गार्सा द तासी ने, इसका अनुवाद किया है किशोरीलाल गुप्त ने या फिर लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने, डॉक्टर महीप सिंह ने या फिर डॉक्टर नगेंद्र ने। क्वेश्चन नंबर 10 आपसे यहाँ पर पूछा गया है। 10 में आप सभी का जो सही आंसर होगा वह होगा विकल्प नंबर बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय जो है इन्होंने गार्सादा तासीकृत hindi sahitya ka itihas का जो है अनुवाद इन्होंने ही किया है। तो विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर पूछा गया है स्वामी जी पद्मावत को ट्रेजिक कृति किसने माना है? 211 में आपके लिए चयन करना है। विजय देव नारायण शाही ने, नामवर सिंह ने, नगेंद्र ने, रामचंद्र शुक्ल ने। तो 11 का सही आंसर चयन कीजिएगा। बताइए पद्मावत को ट्रेजिक कृति किसने माना है? 11 में आपसे पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है सदानंद जी। क्या रहा है सही आंसर? तो विकल्प नंबर आपका 11 में जो दिया गया है एक, वह आपका सही आंसर है, यानी कि विजय देव नारायण शाही ने। विजय देव नारायण शाही आपका सही आंसर होगा। निम्न में से किसने प्रसाद के नाटकों को मंचनीय माना है? मंचनीय माना है किन्होंने? शांता गांधी ने, श्याम सुंदर दास ने, बच्चन सिंह ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। 212 में आपके लिए चयन करना है। तो प्रसाद के नाटकों को मंचनीय माना है किन्होंने? लक्ष्मी कुमारी जी, एन एस यादव जी। तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है 212 में विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा, यानी कि शांता गांधी ने। शांता गांधी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। हिंदी की मुक्त छंद की प्रथम कविता कौन सी? हिंदी की मुक्त छंद की जो प्रथम कविता मानी जाती है तेरह में, वह झरना है, जूही की कली है, रागनी है, निशीत है। तो 213 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या रहा है सही आंसर? हिंदी की मुक्त छंद की प्रथम कविता कौन सी मानी जाती है? तो आप सभी लोगों का सही आंसर होगा यहाँ पर जूही की कली होगा सही आंसर, विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का सही आंसर है। जूही की कली आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से इंदु पत्रिका के प्रथम संपादक बताना है। जयशंकर प्रसाद, प्रेमचंद, अंबिका प्रसाद गुप्त या फिर नगेंद्र थे। चौदह में आपको चयन करना है कि इंदु पत्रिका के प्रथम पूछा गया है आपसे, राहुल जी, कमला जी प्रथम संपादक, मेधा जी, छवि शंकर जी, आप सभी का चौदह में सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, यानी कि अंबिका दत्त व्यास जो थे ये प्रथम माने जाते हैं। बिल्कुल सही, तीन वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा। hindi sahitya का दूसरा इतिहास किसकी रचना मानी जाती है? पंद्रह में बताना है। नगेंद्र, बच्चन, अज्ञेय, देवराज। तो पंद्रह में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? hindi sahitya का दूसरा इतिहास।
इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? पंद्रहवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा बच्चन सिंह की रचना मानी जाती है। कई बार अपन ने पढ़ी है, जो बच्चन सिंह है हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास इन्हीं की रचना मानी जाती है। तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस प्रकार की आज की क्लास में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आपके लिए लाइव क्लास लाई जाती है, तो इसी तरह से जुड़े रहना है। वीडियो को लाइक अवश्य कर लें सभी लोग। नीलम जी और सविता जी, कंचन जी, विवेक जी, बिंदु जी, जगन जी और पी टी वाल गोविंद जी, कंचन जी, दिनेश जी, मेधा जी, आरती जी, छवि जी, प्रिंसी जी, अंतोष जी, राखी जी, आनंद जी, बिंदु जी, स्टेटस बाय आर आर जी, Aparna ji, Vivek ji, Kamla ji, Muknath ji, Anant ji और नीलम सरोज जी, शबनम जी, बिंदु जी, रोहिणी जी, राजीव जी, आस्था जी, दीपक जी, सुहानी जी, संजू जी, कल्पना जी और दिनेश जी, निशा वर्मा जी, अंतोष कुमार जी, बिंदु लता जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार संजू जी बिल्कुल सभी के लिए लाइक अवश्य कर लेना है। जगन जी, शबनम जी जिन्होंने लाइक नहीं किया है, तनु पांडे जी, निशा वर्मा जी, नीलम सरोज जी, अनंत जी और सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। संध्या जी, दीपमाला जी, तो इसी तरह से जुड़े रहिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में। अपनी जो है सुबह एक नौ बजे क्लास होती है, तो उससे सभी लोगों के लिए जुड़ना है। कंचन जी, बिंदु जी, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आज के वीडियो में बस इतना ही। प्रियंका यादव जी।